जय हिंद प्यारे साथियों, बात करने वाले हैं एसएससी जीडी कांस्टेबल 2021 की फाइनल कट ऑफ के बारे में। और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपके इतने नंबर ज़्यादा हैं तो निश्चित रूप से आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा और आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम होगा। तो पूरी वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि इन फ्यूचर अब आने वाली अपडेट आप सभी को रेगुलर मिलती रहे। और आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है, रिजल्ट आने के तुरंत बाद यही रहता है कि हमारे इतने नंबर ज़्यादा हैं, अभी जो कट ऑफ गई है तो हमारा फाइनल में नाम होगा या नहीं होगा, क्योंकि इतनी मेहनत बीच में हम करेंगे, उस मेहनत के बाद अगर फाइनल में जाकर रिजल्ट नहीं मिलता है तो काफ़ी ज़्यादा दुख होता है। तो सभी के साथ यही प्रॉब्लम है। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता देता हूं कि किसी भी चीज़ को डिकोड करने के लिए पहले उसका इनपुट होना चाहिए, तभी जाके क्लियर हो पाता है, और एग्जैक्ट डेटा अगर हो तभी जाके क्लियर ये होता है कि आपकी जो कट ऑफ वगैरह है वो कितनी जाएगी। जैसा कि आप देखिए जानते ही हैं कि इस बार की जो कट ऑफ है वो और बार की कट ऑफ से अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ गई है, यानी जो किसी को उम्मीद नहीं थी उससे भी कम आपकी कट ऑफ गई है। हालांकि वो बात अलग है कि जिसका सिलेक्शन हो जाता है उसे कट ऑफ कम लगती है और जिसका सिलेक्शन नहीं होता उसे ये लगती है कि इस बार भी कट ऑफ ज़्यादा गई है। लेकिन वास्तव में बात यही है कि पिछली भर्तियों के मुकाबले इस बार की जो कट ऑफ है वो काफ़ी कम है और वैकेंसी भी लगभग आधी थी, ये भी रीज़न है। और आप सभी जानते हैं कि आपकी नेगेटिव मार्किंग थी, ये सबसे बड़ा रीज़न है। और आपकी आधी वैकेंसी होने के बाद भी इतना कम कट ऑफ जाना अपने आप में बड़ी बात है। तो ऐसे में संभवतः आपको जो चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी वो और भर्तियों के मुकाबले थोड़ी सी अलग देखने के लिए मिलेंगी। अब देखिए हम यहाँ पे बात कर लेते हैं तो लगभग बारह गुना कैंडिडेट को यहाँ पे पास किया गया, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप सभी के लिए एक डिटेल वीडियो बनाई थी फिजिकल को लेके। इसमें मैंने आप सभी को ये बताया था कि पिछली साल 2018 में जो भर्ती करवाई गई थी उसमें कितने परसेंट कैंडिडेट पास हुए थे, तो उसमें टोटल 100 में से 27 परसेंट ही कैंडिडेट फिजिकल को क्वालिफाई कर पाए थे, जो कि मेडिकल के लिए अपियर होंगे। पाँच लाख चौवन हज़ार में से समथिंग एक लाख बावन हज़ार कैंडिडेट ही ऐसे थे जो कि फिजिकल को पास करवाए थे कर पाए थे। तो देखिए ऐसे में जो सबसे मेन चीज़ ये होती है कि फाइनल कट ऑफ के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ होगी वो यही होगी कि फिजिकल में कितने कैंडिडेट क्वालिफाई करते हैं, क्योंकि उन्हीं के ऊपर डिपेंड करेगा। क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट जब ज़्यादा होंगे तो सिंपल सी बात है कि आपकी जो कट ऑफ होगी वो भी ज़्यादा बढ़ेगी। तो सबसे पहला जो इनपुट होना चाहिए वो यही होना चाहिए कि फिजिकल में कितने कैंडिडेट पास होते हैं। तो अभी आपका फिजिकल कंटेक्ट नहीं हुआ तो बहुत ज़्यादा एग्जैक्ट आप सभी के लिए नहीं बताया जा सकता कि लगभग आपकी कट ऑफ कितनी रहेगी, लेकिन जब फिजिकल होने के बाद एकदम से स्पष्ट हो जाएगा कि लगभग लगभग आपकी इतनी कट ऑफ इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि आप सभी का जो रेशियो होगा वो क्लियर हो जाएगा कि कितने गुना कैंडिडेट जो है वैकेंसी के पास हुए हैं, तो उससे सारी चीज़ों को एनालिसिस किया जा सकता है। लेकिन फिर भी अगर ऐसे में हम देखिए बात करें तो आप सभी को एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे अगर हम कट ऑफ की बात करें कि मैक्सिमम कट ऑफ लगभग कितनी बढ़ सकती है अप्रॉक्स की अगर हम बात करें तो मुझे लगता है अगर आपके चार से पाँच नंबर किसी भी कैटेगरी में ज़्यादा हैं तो आपका निश्चित रूप से सिलेक्शन हो जाएगा। हालांकि एक और चीज़ आप सभी को क्लियर कर दें कि ये इस हर एक स्टेट के लिए अलग अलग वेरी करेगा, क्योंकि किसी स्टेट में ऐसा भी रहेगा कि वहाँ पे ऑलरेडी उस स्टेट की कट ऑफ ज़्यादा है तो निश्चित रूप से ऐसा भी हो सकता है कि वहाँ पे एक दो नंबर ही कट ऑफ आपकी इंक्रीज हो। लेकिन मैं आप सभी को एक चीज़ और क्लियर यहाँ पे कहना चाहूँगा, जैसा कि मैंने बताया चार पाँच नंबर नॉर्मल इंक्रीज हो सकती है, लेकिन किसी की ज़्यादा है तो एक दो नंबर पे भी आराम से हो जाएगा। लेकिन फिलहाल अगर मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वो है आपके लिए फिजिकल, क्योंकि अभी आपको ये नहीं सोचना कि आपकी कट ऑफ कितनी ज़्यादा जाएगी। बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया। तो फिलहाल आपका जो फोकस होना चाहिए वो होना चाहिए फिजिकल की तरफ कि आपको फिजिकल क्वालिफाई करना है, क्योंकि फिजिकल का किसी को नहीं पता कि कितने परसेंट कैंडिडेट फिजिकल क्वालिफाई करेंगे। तो नंबर ऑफ कैंडिडेट फिजिकल में अगर ज़्यादा डिस्क्वालीफाई होते हैं, मेडिकल में डिस्क्वालीफाई होते हैं, तो निश्चित रूप से आपका जो कंपटीशन होगा वो कम हो जाएगा, और कंपटीशन अगर कम रहेगा तो निश्चित रूप से आपकी कट ऑफ भी कम ही जाएगी। और बार की अपेक्षा आपको बहुत कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो कि अलग देखने के लिए मिलेंगी, इसलिए मैं आप सभी को कह रहा हूँ कि अभी फिलहाल आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही फोकस होना चाहिए, एक ही चीज़ पे फोकस होना चाहिए, फिजिकल। अगर आपने फिजिकल क्वालिफाई कर लिया तो समझ लीजिए आप नौकरी के लगभग 90% पास पहुंच चुके होंगे, क्योंकि भले ही अभी आपके चाहे 10 नंबर या 15 नंबर ज़्यादा हैं, अगर आप फिजिकल क्वालिफाई नहीं करते तो वो 10 और 15 नंबर किसी काम के नहीं है। लेकिन अगर वर्तमान में आपके 2 या 4 नंबर भी ज़्यादा हैं तो आपके बहुत हैं, क्योंकि आपको फिजिकल क्वालिफाई करना और फिजिकल क्वालिफाई करने के बाद फिर आपका मेडिकल, और हो सकता है कि तब तक इतने कैंडिडेट बचे ही ना, तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो देखिए इकतीस तारीख को, इकतीस मार्च को जो आपके नंबर होंगे वो शो कर दिए जाएंगे। फाइनल आंसर की आज जारी कर दी गई थी। फाइनल आंसर की में आप सभी ने अपना देख लिया होगा जो भी आपके चेंजेस हुए होंगे, और फाइनली जो आपके नंबर होंगे वो इकतीस मार्च से लेकर तीस अप्रैल के बीच में आप अपने नंबर चेक कर पाएंगे। तो आपको ये क्लियर हो जाएगा कि नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके कितने नंबर इंक्रीज हुए या कितने नंबर डिक्रीज हुए, तो जिससे कि आप अपने स्टेट की कट ऑफ के साथ अपने नंबर मैच करके ये कंफर्म कर पाओगे कि आपके नंबर के और कट ऑफ के बीच में कितना डिफरेंस है, जिससे कि आपको एक कॉन्फिडेंस भी मिलेगा। हालांकि जिन लोगों के नंबर कम होंगे उन लोगों को ये भी लगेगा कि अगर थोड़े और नंबर होते तो निश्चित रूप से हमारा सिलेक्शन हो जाता। तो याद रखना जरूरी नहीं है कि अभी इस स्टेज में जिनके नंबर ज़्यादा हैं उनका सिलेक्शन हो ही जाएगा। तो जैसा कि मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, दो स्टेज बीच में ऐसी हैं जिनके लिए आपको जी जान से मेहनत करनी पड़ेगी। हालांकि मेडिकल आपके पूरी तरह से हाथ में नहीं है, लेकिन फिजिकल आप ही के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप फिजिकल में कितना अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और फिजिकल को क्वालिफाई कर पाते हैं या नहीं कर पाते। तो फिलहाल सारी चीज़ों को छोड़ के अपना पूरा जो ध्यान है वो लगाइए फिजिकल की तरफ, और डेली अपना जो भी रनिंग वगैरह कर रहे हैं तो कंटिन्यू और अच्छे तरीके से करते रहिए। अगर अभी तक आपने फिजिकल की तैयारी शुरू नहीं की है तो मैं आप सभी को एक ही सजेशन दूंगा कि अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, बिना इसको सोचे कि आपका फाइनल कट ऑफ में होगा नहीं होगा, दो नंबर है, तीन नंबर है, एक नंबर, चार नंबर, जितने नंबर आप ज़्यादा हो सारी चीज़ों को भूल के बस ये सोचिए कि आपको फिजिकल क्वालिफाई करने के बाद आपकी नौकरी लग जाएगी। अगर आप ऐसा सोचेंगे तो अपना फिजिकल की तैयारी जो होगी वो और अच्छे मन से कर पाएंगे, और निश्चित रूप से जब कोई भी चीज़ को अगर हम पूरे मन से करते हैं तो सफलता के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। इसीलिए मैं आप सभी को ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। फिलहाल आप इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा फोकस ना करें। जो मैंने आपको चार से पाँच नंबर बताई है वो सारी चीज़ें एक्सपेक्टेड है, ऐसा हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, क्योंकि कट ऑफ आप ऑलरेडी देख चुके हैं।
जिसने भी कट ऑफ बताई थी किसी की भी कट ऑफ सही नहीं निकली ऑलमोस्ट, मतलब जिसने भी बताई थी मैक्सिमम सबकी ज़्यादा ही थी, इतनी लोएस्ट शायद ही किसी ने कम कट ऑफ बताई थी। हालांकि मैं बार बार आपसे ये ज़रूर कह रहा था कि इस बार आपकी कट ऑफ काफ़ी कम जाएगी और अनएक्सपेक्टेड चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी, जैसा कि हुआ भी। बट एग्जैक्ट किसी की कट ऑफ नहीं है, इसीलिए भी आपको एग्जैक्ट चीज़ों में नहीं जाना और शायद कोई बता भी नहीं पाएगा कि एग्जैक्ट आपकी कट ऑफ जाएगी कितनी। तो फिजिकल की तैयारी करते रहिए और आगे कोई भी अगर क्वेरी है तो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं, चाहे मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप किसी भी अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा एप्लीकेशन study for dreams 2.0 का लिंक दिया गया है, वहाँ पे बहुत सारे मॉक टेस्ट आप सभी को मिल जाएंगे और मैं रेगुलर उस एप्लीकेशन को अपडेट करने में लगा हुआ हूँ। हमारा ही एप्लीकेशन है जिसमें आपको प्रीवियस ईयर के पेपर हों या जॉब अलर्ट हो, आंसर की हो, एडमिट कार्ड हो, उन सभी चीज़ों की लिंक लगातार प्रोवाइड कराने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बहुत ही जल्दी उस एप्लीकेशन को एक तरह से कंप्लीट कर लिया जाएगा और अभी वहाँ पे कई एग्जाम की आपकी जो टेस्ट सीरीज हैं वो प्रोवाइड करा दी गई हैं, तो उनका भी आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में जो मैंने आपको जानकारी दी है एसएससी भर्ती से संबंधित 2021 की जो वर्तमान में भर्ती चल रही है, जानकारी आपको एकदम स्पष्ट हो गई होगी और वीडियो एकदम से क्लियर हो गई होगी, सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लेना ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को मिलती रहे। तो अगली वीडियो में मिलेंगे एक अच्छी सी इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक अपनी तैयारी करते रहिए और बस जुटे रहिए। बहुत ही जल्दी आप भी अपनी वर्दी पा लेंगे। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत। Thank you for watching. जय हिंद, जय।